हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब के इसाज करफित कि प। कि उर विएव Hoy कि इसाज करफित कि विए पर खबित करफित जर्षाइ बुक्राम कुछी जए वीधार हन थे अनरों, टिकेट गार बूर्जिए एबाइब। जान रखने पीकैसिंतजी ओज इप LEWI एट bringsit पिर 15 को देंल स्क्राइब। बिन आपर शाहिप टूर्स इसुन्ठी साथ बान्यास की डिया the Constitution, a notice period of 14 days is required for moving a resolution, not a motion. As the House is going to be adjourned Saturday and 1st 2020 as per the budget schedule, notice does not complete the required period of 14 days. Hence, I rule that the motion given by the LOP and other members is not admissible. Then the Minister for Parliament Affairs, कि आपने पास चलते हैं निरज क्या अपडेट है क्या राजस्भा में अनौन्स हुआ है विल्कुल राजस्भा में अज जो बैंग्या ने अडू जब बोलना शुरू किये तो उन्होंने कहा की जो नियम है उनकी जो गैडलाइन से उसका भी जुड़न हुआ है साथ थी उन्हों ने ये भी कहा है कि जो no confidence motion आप लोग ला रहे हैं उपसभापती के खिलाप उसे मैं न कारता हूँ से मैं नहीं मानता हूँ क्योंकि पहले ही उपसभापती ने आपसे साब कहा था कि आप लोग अपनी सीट पर जाईए आप लोग बेल पर नहीं आईए आप लोगों ने स्वैम ही उलंगन किया है तो इसलिए आपका जो आपकी जो मांग है पहले ही उस पर खारीज होती है तो सीधे दोर पर विंक्या नाइडू ने लेकिन निरज जो उमीद की जा रही थी कल हंगामा करने वाले सांसदों पर कारवाई हो सकती है वो कारवाई का आज कोई भी घोशना नहीं कि ये सभापती ने कहा है कि कारवाई आपके खिलाप ये बात उन्होंने भी अपने बात में करते समय कही है कि दिख घे फिलाइड बात में बात में उन्होंने झाले सांस कि ये साथ कारवाई सर्फ भी ठीक भी आपके तो प्रशका धिर लौण महीं कि अजिक और राखेश आंस स्याथ नचीर व्सेन भी अंचली घून पर्वाई कोई और दो आरा संसें, भी ड्समार में अटू इलमार में लेकर निलंबन की जो कारवाई थी जिसको लेकर अंदेशा था कि हो सकती है ट्यम्सी सांसर डेको अब्राहिम का नाम इसमें है इसके लबावा आमादी पाटी के सांसर संजे सिंह का नाम इसमें है आठ नाम खुद राइंकरे नाइडू ने लिए है नीरज लगातार हमारे साथ बने वही नीरज सभापती वहिंकिया नाइडू ने कड़ा रुख अक्तियार किया लिए आठ निलंबन मतलब तो सत्री खत्म हो जाएगा क्यूंकि ये तो सत्र वैसे भी छोटा कर दिया गया है ये तिल्कुल उन्होंने पहले ही सारा दे दिया था कि आप लोग खिलाब कारवाई हो सकती है लेकिन हंगामे को चलते वो लगातार जब नहीं माने तो उन्होंने फाइनली कह दिया कि जब पाल्यामेटी अफेर्स मिनिश्टर ने अपनी सिकायत दिया और उस सिकायत को आधार बनाते हुए इन सभी सांसदों को खासकर संजे सिंग, डेरेक, अब्रेम, राजी उशातो और निपुन बोरा इन चार ये और चार लोग है आठ लोगों को एक हटे के लिए सस्पेंड कर दिया गया या कि आप कह सकते हैं कि इस पूरे सत्र के लिए उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है के सामने खड़ोकर प्रदर्शन होता है यानि अभी हंगामा होना है और तो यह लोग वहाँ भी जाके वहाँ फ्रदर्शन करेंगे अभी हो सकता है कि लोग्रशबा में भी इसकी कुछ गुझ दिखाई पड़े लोग्सबा में भी सामको कॉंग्रेस और दूसरे जो दलके नेता हैं वो लोग भी प्रतर्शन करें इस सस्पेंट के खिलाब कि अभी याद हो कि पिछले सत्र से पिछले उसमें जब कॉंग्रेस के केरल के जो सांसदों तो इसके बाद कई संसदों को एक हफते के लिए या या आप के सकते हैं आपकी इस पूरे सत्र के लिए सस्पेट कर दिया गया है नीराज अब लग रहा है कि तीसरा बिल जो आज आना था आवेश्ट बस्तू संचोदे नादीनियम वो शायद स्यांती से पास हो जाए क्योंकि अब आठ सांसदों पर कारवाई हो चुकी और जिस तरह कि तस्वीरे कल राजसवा में देखने को मिली थी आम आदी पार्टी के सांसद संजे सिंग ने पीट के सामने टेवल पर चड़कर नारेवाई की ती उसके बाद अब लग रहा है कि बाकी सांसदों को इस कारवाई के बाद सीख मिलेगी नारेवाजी के बाद जब मारसलों ने नीचे उतार कर बाहर करने का प्रयास किया तो उन्होंने एक मारसल का गला भी दबाया बलकि गले में हाथ लगा कर उसे ठेला भी और ये कहीं भी राजसवा की मर्यादा के पक्ष में नहीं कहा जा सकता निचित रुपे बिरोद का एक तरीका होता है आप बिरोद कर सकते हैं बेल में भी जाते हैं बेल में तो सबसे अंतिप छड़ में जाते हैं लेकिन ये तरीका नहीं होता है कि आप मार्शल से के गले में हाथ लगा दे किसी को धक्का दे दे किसी को मार दे कि उन्होंने विपक्ष के सांसदों ने जो डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अविश्पास प्रस्ताओं के लिए नोटिस दिया था उसकी पूरी प्रक्रिया का उन्होंने देखा कल की पूरी कारवाही में जो हंगामा हुआ और डिप्टी स्पीकर का रोल क्या था इन दो बातों का उन्होंने ध्यान से देखा और अपनी सीट पर जाने का आग्रह करते रहे लेकिन सांसद हंगामा करते रहे इसलिए डिवीजन नहीं हो सका यानि जो वोटिंग होती है वोटिंग नहीं होने दी विपक्ष ने इसलिए इस पूरी प्रक्रिया में बिल के पास होने में डिप्टी स्पीकर का कोई रोल नही है कोई दोश नहीं है कि डिवीजन नहीं हो सका वोटिंग नहीं हो सकी जो आरोप है डिप्टी स्पीकर के उपर इसलिए जो प्रस्ताव है उसका एक रूलिंग भी दी को मूव करने से पहले 14 दिन का समय होना चाहिए चूकि इस सत्र में इस मांसुन सत्र में 14 दिन अब नहीं बचे हैं 14 दिन का समय नहीं हो पाएगा इसलिए अपने आप ये जो प्रक्रिया है ये निरस्त कर दी गई है जो डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव की नोटिस भी उसे निरस्त कर दिया गया है को कह दिया गया कि आप सुस्पेंड हो गए तिल रमेनिंग सेशन तो आप तो तब जो पड़ गए देखे निश्चित रूप से विपक्ष अपनी ही जो प्रक्रिया वो अपना रहा था अपनी बात जंता तक पहुंचाने के लिए उसमें संसत के अंदर कम से कम घिर गया है भले ही किसानों के बिल का जो उन्होंने विरोध किया इतना हंगामा किया उसमें राइनैतिक रूप से वो निश्चित रूप से जंता तक अपनी बात ये पहुंचा पाए है कि उन्होंने बिल का विरोध किया ये बात विपक्ष सिर्फ समझा पाया है लेकिन सदन के अंद बिल्कुल और कल जो हंगामा हुआ आपके पास इस बीच एक बेहत महत्पूर जानकारी आ रही है उस जानकारी को दर्शकों तक वह जा देते हैं राजी सबा दस बजे तक के लिए स्थगित हो गई है नहीं की करीब करीब 20 मिनट बात क्योंकि अब दस बजे में करीब 40 मिनट दस बजे तक के लिए राजी सबा को सब्सक्रवगा इस बजी इस बड़ी अपडेट पर लगातार हर ताजा खबर आपके सामने right एंगे नमस्ति भारत झाल झाल